Hello everyone, good evening to all of you. कैसे हैं आप लोग? आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है? <clears throat> Good evening, good evening. Hope कि आप सब लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। चलो तो आ, उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको जो है आ, मेरी आवाज़ आ गई होगी, पहुँच गई होगी सब तक। आई थिंक सब लोग लाइव आ भी गए हैं। तो भैया ऐसा है कि काफ़ी दिनों बाद अपन ने लाइव सेशन फिर शुरू किया है और एशिया आ, जो आखिरी मैप रह गया है, आ, पहला दिन आए हो, नए लर्नर हो, नीचे ही कमेंट सेक्शन के ऊपर ही पिन किया हुआ है, पूरी वर्ल्ड मैपिंग की सीरीज़ है, सबसे बढ़िया सीरीज़ मिलेगी सर, लाइक नेवर बिफोर। सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे मैप के। कोई भी प्रिपरेशन, कोई भी एग्जाम की तैयारी शुरू कर रहे हो आप तो पहले मैपिंग कर लो, करंट अफेयर्स और दूसरी चीज़ें, ज्योग्राफी बेहतर ढंग से समझ पाओगे। ऐसे ही आज आखिरी कॉन्टिनेंट रह गया है एशिया। एशिया की प्रारंभ कर रहे हैं और बिल्कुल बिल्कुल स्पष्ट शब्दों में कहूँगा, एक या दो सेशन में नहीं होता है ये कंप्लीट, इसको लगेंगे भैया पाँच छः सेशन। कंटिन्यू क्लास लेंगे अपन, शाम को साढ़े आठ बजे आप मिल सकते हो और सब लर्नर्स आ जाना। इसके पहले South America, North America, Europe, Africa, Australia, सारे कॉन्टिनेंट्स हो चुके हैं, एशिया रहेगा। प्रीवियस ईयर के UPSC के भी क्वेश्चन यदि आप देखते हैं और मैपिंग का मान लीजिए आपने सारे क्वेश्चंस इकट्ठे अलग कर लिए, फॉर एग्जांपल मैप के, जैसे मान लो हर साल एक दो क्वेश्चन आ भी रहे हैं तो अपने पिछले सत्ताईस पच्चीस साल के पूरे मैप के क्वेश्चन अलग कर लिए। आप क्या देखेंगे कि ये जो एशिया है, एशिया में सिक्सटी सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन एशिया से मिलेंगे। यदि दस क्वेश्चन आपने कलेक्ट किए हैं प्रीवियस ईयर के, तो दस में से सात आपको, छः जो है आपको, सात आपको एशिया के ही मिलेंगे। एशिया को अच्छे से पढ़ना है, आराम आराम से पढ़ेंगे। दो तीन सेशन में मैं पॉलिटिकल मैप समझाऊंगा आपको। पॉलिटिकल मतलब ये पूरा जितना भी कंट्री वाइज है, पहले कंट्रीज को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा आपको, उसके बाद पूरी स्टोरी जो है हम लोग फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो कंट्रीज को बेहतर करना पड़ेगा, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ मैप को जिसको बेहतर बनाना है, मैप की लर्निंग को जिसको बेहतर करना है, तो मेरा अनुभव ये कहता है आपका सबसे बेहतर होना चाहिए पॉलिटिकल मैप। कंट्री का नाम लेते ही आपके दिमाग में आना चाहिए, वो काम हम सबसे पहले करने वाले हैं। तो भैया चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और शेयर कर देना। ज्योग्राफी से रिलेटेड, एनवायरनमेंट से related, current affairs, three minute series, national parks और ये वर्ल्ड मैपिंग, आगे इसके बाद एनसीईआरटीज, खूब सारी चीज़ें मिल रही हैं आपको इसमें, तो आप ज़रूर कर लीजिए सब्सक्राइब। साथ में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और है कि ये वर्ल्ड मैप जो दिख रहा है आपको, इसमें ये हो चुका है, ये भी हो गया है, अफ्रीका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, एशिया, इसको पढ़ेंगे।
तो इतना तो समझ में आया कि दुनिया में कहाँ पढ़ने वाले हैं हम लोग, कौन सा एशिया क्या कहना चाह रहे हैं, तो वर्ल्ड में कौन सा हिस्सा है वो कौन सा कवर कर रहे हैं हम लोग, ये ये समझ आ गया सबको। तो एशिया की कहानी हम लोग पढ़ेंगे। इसके बाद घर बैठे आप पूरी तैयारी कर सकते हैं अनअकैडमी पर, इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स के द्वारा। काफ़ी एजुकेटर्स को आप जानते भी होंगे, सब अपने आप में सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स हैं। खूब सारी प्रिपरेशन कर सकते हो, खूब सारा पैसा बचा सकते हो अपना, घर बैठे सारा सब कुछ, पूरी प्रिपरेशन, चाहे आप टेस्ट सीरीज को ले लो, चाहे कंप्लीट नोट्स को ले लो, पूरा सिलेबस जितनी बार देखना हो, रिकॉर्डिंग, लाइव, सब कुछ आपको अवेलेबल है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात, 2023 की शुरुआत में जो है आप ये कह सकते हो कि आप लोगों के लिए 23% के साथ डिस्काउंट मिल रहा है। तो जो भी लर्नर सब्सक्रिप्शन लेना चाह रहे हैं वो डेफिनेटली ले सकते हैं। कोड आपको यूज़ करना है SGYT10। एक इंपॉर्टेंट बात, 6 जनवरी आखिरी दिनांक, लास्ट डे है ये वाले ऑफर के लिए। इसके बाद तो आप जो है कंप्लीट पूरी तैयारी कर सकते हैं। अब इसमें चाहे आप एजुकेटर्स के बारे में बात कर लो, लाइव मेंटरशिप कर लो, लाइव टेस्ट, क्विजेस, सब कुछ अवेलेबिलिटी आपको मिल जाएगी। खैर, तो ये ध्यान रखें और कोड भी याद रखें SGYT10, ये डिस्काउंट कोड है, इसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कमिंग टू द मैप, सबसे पहले तो ये साइड हो जाऊं ताकि आपको भीड़ में दिख जाए। अभी कुछ भी नहीं दिख रहा होगा आपको, ये मुझे पता है। तो जो छात्र टाइप करने वाले थे, जूम कर दो, मुझे दिख नहीं रहा, या दिमाग में जब आ रहा था, तो चिंता मत करना, जो जो हिस्सा पढ़ाऊंगा हमेशा की तरह जूम करता हुआ हम लोग चलेंगे, ठीक है। तो ये पूरी स्टोरी आपको दिख रही होगी। तो नो डाउट हम लोग इसमें एशिया को कवर करने वाले हैं। अब ये रशिया जो है, इसका आधा पार्ट इधर यूरोप में है, यूरेशिया में नहीं कहते यूरोप में, तो वो उसको उतना हमने यूरोप में सब डिस्कस किया हुआ है। अब ये वाला हिस्सा जो है इसको हम कवर करेंगे। मैं हमेशा कहता हूँ, यह इतिहास भी हमें इस बात को सिखाता है ना कि मतलब यदि जो चीज़ कठिन लगे, बहुत ज़्यादा तकलीफदायक हो, तो उसको आप डिवाइड कर लो, डिवाइड कर लो, बंटवारा कर लो उसका, और फिर करो राज उस पर। आप सेम कहानी, एशिया यदि समझ नहीं आ रहा है या एशिया कठिन भी लगता है आपको, तो सबसे बेस्ट काम है कुछ नहीं करना है आपको, इसको डिवाइड कर लेना। प्यारे भारत की तो अभी ज़रूरत है नहीं, इनको तो अलग से सेशन लगेगा, ये एकदम इसमें कंप्लीट नहीं हो सकता। इसके आधार पर आप डिवीजन कर सकते हैं। शुरुआत के सेशन मेरे ये वाले रहेंगे, जिसमें ये जो साउथ ईस्ट एशिया वाला हिस्सा है, साउथ ईस्ट समझना, साउथ मतलब नीचे, इधर ईस्ट, साउथ ईस्ट मतलब वो कभी सुना होगा ना आपने, Indonesia, Malaysia, Laos, Cambodia, Vietnam, है ना। तो ये सारे देश जो है हम इधर डिस्कस करेंगे। थोड़ा ऊपर जाएंगे तो फिर जापान वाला हिस्सा आ जाएगा, कोरिया वाला हिस्सा आ जाएगा, रशिया और मंगोलिया वाला हिस्सा आ जाएगा। तो सेकंड वाला पार्ट ये रहेगा इधर, ठीक है। देखो दो पार्ट में इसको समझना, फिर से कह रहा हूं मैं <clears throat> मैं आपसे फिर कह रहा हूं, मैं फिर कह रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। पहला वाला हिस्सा जो है आपका ये है, पहला वाला हिस्सा आपका ये है, मतलब साउथ और ईस्ट, साउथ ईस्ट एशिया। अब इसमें देश आपको दिखेंगे नहीं अभी, वो मैं पढ़ा दूंगा, लेकिन कभी सुना तो होगा कि Indonesia, Malaysia, Cambodia, Laos, Vietnam, Thailand, Myanmar, ये सारे जगह। थोड़ा नॉर्थ में सेकंड हिस्सा हम शुरू करेंगे। सेकंड हिस्से में जापान वाला पार्ट है, मंगोलिया है, कोरिया है, रशिया का कुछ पार्ट है।
तीसरा हिस्सा यहाँ पर आएंगे हम लोग। ये जो स्थान वाले आपने कंट्रीज सुनी होगी सेंट्रल एशिया में कि जो है Kazakhstan, Uzbekistan, Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan सुना होगा, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, तो ऐसे नाम जो सुने होंगे तो वो स्थान वाले कंट्रीज। तीसरे नंबर पे हम यहाँ चलेंगे। और चौथे नंबर पे ये हमेशा की तरह जो आपको तकलीफ दे होता है कि अरे भैया कैसे याद होगा, ईरान कैसे याद होगा, इराक कैसे याद होगा, सब करा दूंगा मैं, डोंट वरी, ठीक है। तो ये सब कुछ हम लोग शुरू करेंगे। तो यहां से हम लोग सबसे पहले शुरू करने वाले हैं ये वाले हिस्से को, ठीक है। कहाँ पढ़ा रहा हूं मैं, समझ में आ रहा है? एटलस भी हो तो एशिया का ये वाला पार्ट आप लोग प्लीज ओपन कर लेना, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट. इस क्षेत्र को कर रहा हूं मैं जूम, ये किया मैंने जूम। अब तो थोड़ा सा बिल्कुल ऐसे दिख जाएगा कि अच्छा अच्छा हाँ। तो देखो मैं कहाँ पढ़ा रहा हूँ, ध्यान रखना, इधर वाले क्षेत्र में इंडोनेशिया देश को ले आया हूँ मैं। इंडोनेशिया मतलब ये वाला हिस्सा जो दिख रहा होगा आपको। इंडोनेशिया आए दिन न्यूज़ में भी बना रहता है। आ, कोई कैपिटल को लेकर चर्चा में है क्या, किसी कारण से आपने सुना होगा? कौन बताएगा राजधानी? देखो भैया, बढ़ते ग्लोबल वार्मिंग के चलते बोले सर वो बर्फ पिघल गई, ग्लेशियर पिघल गए, ग्लेशियर पिघल गए तो सी लेवल राइज हो गया, और जब सी लेवल राइज होता है तो सबसे ज़्यादा दिक्कतें आइलैंड कंट्रीज को होती हैं, ऐसे देश जो कि द्वीप में हैं, द्वीप के रूप में मतलब चारों ओर पानी से घिरे हुए हैं, तो डूबने की स्थिति में आ जाएंगे। तो ऐसे ही सर ये हुआ इंडोनेशिया के साथ कि इंडोनेशिया ये जो देश दिख रहा है आपको, ये आइलैंड इसका सुमात्रा है, ठीक है, सुमात्रा द्वीप है। यहाँ पर आपको जो है जावा आइलैंड मिलेगा, इधर आपको एक बाली नाम का आइलैंड मिलेगा, इधर ये वाला जो आइलैंड है वो बोर्नियो है। मतलब यहाँ पे आप लोग ध्यान देंगे तो मैं आपको लिख के दिखा सकता हूँ, ये बोर्नियो दिखाई दे रहा होगा, ये आइलैंड काफ़ी बड़ा है, बोर्नियो आइलैंड, ये सुमात्रा आइलैंड है, ये जावा आइलैंड है, ये बाली आइलैंड है, और ये वाला भी आप लिख सकते हैं, मैं लिख देता हूँ सेलिबिस, ठीक है, सुलावेसी या सेलिबिस। तो ऐसे कुछ आइलैंड्स हैं जापान, मतलब किसके, इंडोनेशिया के। तो इंडोनेशिया जो देश है इसको आइलैंड भी कह सकते हो कि भाई आइलैंड के रूप में बना हुआ है, बहुत हज़ारों द्वीप हैं, वॉल्केनिक ओरिजिन है, रिंग ऑफ फायर जो हम कन्वर्जेंस में पढ़ते हैं फिजिकल ज्योग्राफी में, उसका हिस्सा है। अब इसकी जो कैपिटल हुआ करती थी, ध्यान से सुनना, वो जावा में, जावा आइलैंड में जकार्ता हुआ करती थी, ठीक है। अभी सुन लो सारी चीज़ें, मैं लिखवा दूंगा क्या क्या लिखना। अब वही बात, ग्लोबल वार्मिंग के चलते सी लेवल के राइज होने से ये पिघलना शुरू हो गया। पिघलना मतलब ये इसको मत पिघला देना, नहीं तो ये पिघला दो। सी जो राइज हुआ है उसका कारण जो ग्लेशियर थे वो पिघलना शुरू हुए, सी लेवल बढ़ा, जावा डूबने लगा, तो लोगों को नई कैपिटल्स डिसाइड करनी पड़ी। फिर ये हुआ कि इंडोनेशिया में ये जो आइलैंड है बोर्नियो, इसका सहारा लेना पड़ा। बोर्नियो में there is a region called Kalimantan, Kali, East Kalimantan क्षेत्र। उस ईस्ट कालीमंतन क्षेत्र में ये जो नुआ संतरा करके जो दिख रहा है, नया संतरा याद कर लेना, नहीं याद हो भैया तो नुसंतरा करके ये ये कैपिटल इसकी फिर आगे आई। तो अब जो है पहले हम कहाँ थे, and for the better experience आप अपने यूट्यूब की सेटिंग्स को चेंज करके seven twenty one zero eight zero pixels पर आ सकते हैं, जीवन के अलग आनंद हो जाएंगे। मैं जी हाँ, तो ध्यान देना भैया, नई कैपिटल जो थी, हम पहले कहाँ थे, जावा पे थे, जकार्ता से अब वो नुसंतरा, तो ये इसकी राजधानी लिख लेना, पहला काम, ठीक है। Some important islands of Indonesia में, आइलैंड्स में सुमात्रा पता होना चाहिए, बोर्नियो पता होना चाहिए, तीसरा जो है आपको जावा पता होना चाहिए, चौथा इधर ये सेलेबिस पता होना चाहिए। और जो लर्नर नींद में बैठे हो, जो लर्नर नींद में बैठे हो वो आंसर देंगे ए क्या है, बी क्या है, सी क्या है और डी क्या है, फटाफट, और ई क्या है, जल्दी से। Now tell me what is B, B क्या है इसमें, इंडोनेशिया में बी वाला द्वीप कौन सा, जल्दी से, जल्दी भैया जल्दी, समय नहीं है, जल्दी। बाकी हाँ, और जिनका बफरिंग हो रहा है वो ये डिस्काउंट कोड देखो SGYT10 Unacademy पर सब्सक्रिप्शन के दौरान इसको यूज करोगे आप तो आपकी बफरिंग भी बंद हो जाएगी यूट्यूब की। जब तक बताओ आंसर। तो बी मतलब सर बोर्नियो, ई मतलब सेलेबिस आइलैंड, डी मतलब बाली आइलैंड, सी मतलब जावा आइलैंड, ए मतलब सुमात्रा आइलैंड। बोलो तो कम से कम पांच आइलैंड तो याद रख लोगे कि नहीं रख पाओगे? रख लोगे पक्का, सही में? चलो आज तो 300 बच्चे आ गए हो, लाइक 180 है, कर देना लाइक मन करे। और कल से कौन कौन नहीं आएगा वो भी बता देना मेरे को। हाँ जोश में तो बोले सर ने नया कॉन्टिनेंट शुरू किया, आज तो आके पड़ जाऊंगा, और कल से फिर मन नहीं कर रहा है ठंड में, कल से बाद में ही आऊंगा, अब मैं बाद में देख लूंगा रात में। ऐसा मत किया करो यार, आते हो तो फिर पूरा ही आया करो, कंप्लीट किया करो जो है। तो ठीक है, सुमात्रा कर लेना, जावा कर लेना, बाली आइलैंड कर लेना, बोर्नियो कर लेना, सेलेबिस कर लेना। मैं क्यों समय दिला रहा हूँ इसमें, इसमें क्यों इतनी मेहनत करा रहा हूँ, ध्यान रखना, जिसने ये आइलैंड अच्छे से याद कर लिए स्ट्रेट्स उसको अच्छे से याद हो जाएगी, नहीं तो फिर बैठे रहना ऐसे ही, स्ट्रेट्स याद नहीं होगी फिर मुझे मत कहना कि स्ट्रेट याद नहीं हो रही सर। तो ये क्लियर हो गया, सुमात्रा आइलैंड, यहाँ पे सुमात्रा है, ये जकार्ता वाला जावा आइलैंड, इधर बाली आइलैंड, ये बोर्नियो, ठीक है, और यहाँ पे आपका सेलेबिस आइलैंड। ये कुछ ऐसे आइलैंड है इंडोनेशिया के जो कि अपने को याद रखना है। कर लोगे, कोई दिक्कत यहाँ तक? चलो आगे बढ़ते हैं, अगले देश में आएंगे। ये नीचे का ये सुमात्रा दिख रहा होगा, ये कालीमंतन, बोर्नियो और ये सेलेबिस आपको दिख गया होगा, ये सब अपना इंडोनेशिया की कहानी। कैपिटल क्या बताई थी मैंने? <coughs> कैपिटल, हाँ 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 कैपिटल, ठीक है, नुसंतरा अच्छे से याद रखना। अब देखो भैया इधर देखना जरा, मलेशिया दिख रहा है आपको, अगला देश मलेशिया दिखना चाहिए, नहीं दिखे तो भी हाँ कहना, दिख रहा है सर जी। मलेशिया का ये कलर ब्राउन जैसा दिख रहा होगा आपको, है ना, ये देखो, ये ये है ना, एक तो ये दिख रहा है और दूसरा जो दिख रहा है वो ये दिखाई दे रहा है।
आज आधों को पता लगेगा कि मलेशिया दो जगह है, ठीक है, मतलब ये वेस्ट मलेशिया है और ये इधर का ईस्ट मलेशिया है, दो जगह है, ध्यान रखना। मलेशिया जो मिल रहा है वो दो जगह है, वन एंड टू, दो जगह मलेशिया, ठीक है, तो याद रखना वेस्ट वाला और ईस्ट वाला। कैपिटल क्या है? कुआलालंपुर, कुआलालंपुर, ठीक है, Kuala Lumpur is the capital. Question आ सकता है कि कुआलालंपुर जो आप कैपिटल का दावा करते हो कि ये कुआलालंपुर कैपिटल है, तो वो वेस्ट में है कि ईस्ट में है? तो उधर क्या होता है? वेस्ट, तो वेस्ट मलेशिया में है कुआलालंपुर, पहली चीज। थोड़ी बुद्धि लगाओगे ना तो ये जो ईस्ट मलेशिया है ये प्रैक्टिकली कालीमंतन बोर्नियो से कनेक्ट कर रहा है। तो कल को बोले कि क्या मलेशिया इंडोनेशिया से बॉर्डर शेयर करता है क्या? हाँ जी सर करता है, कोई दिक्कत? बिल्कुल करेगा। अब कल को बोले कि कौन सा किससे करता है, तो ईस्ट मलेशिया करता है इंडोनेशिया से बोर्नियो वाला रीजन, ये नहीं करता, ये दूर है यहाँ पे, वो आप तो स्ट्रेट पढ़ोगे मलाक्का नाम की यहाँ पे, बाकी जो कनेक्ट कर रहा है वो ईस्ट वाला कर रहा है। तो कैपिटल दे दो वेस्ट को, सुनना, कैपिटल दे दी वेस्ट को और ईस्ट वाले को आपने इंडोनेशिया से कनेक्ट करा लिया, ठीक है भैया, तो ये ध्यान रखना, भूलना नहीं। तो मलेशिया दो जगह का आपको अब क्लियर हो गया होगा, तो ठीक है। तो इसको आपने इंडोनेशिया से कनेक्ट करा दिया कि मलेशिया यहाँ होता है कौन सा वाला, ईस्ट वाला, और वेस्ट वाला जो है कुआलालंपुर कैपिटल है। अब इसी से रिलेटेड यहाँ एक आइलैंड कंट्री है सिंगापुर, कठिन है बहुत, कैपिटल बहुत कठिन है जी हाँ। सिंगापुर राजधानी क्या हो जाएगी? Singapore city. अब वो भी फिर एक क्वेश्चन पूछ सकता है कि सिंगापुर जो है, सिंगापुर जो दिखाई दे रहा है आपको, वो आपको मलेशिया के कौन से वाले हिस्से में दिखाई दे रहा है? तो कौन से वाले हिस्से में दिखाई दे रहा है? तो मलेशिया के वेस्ट वाले मलेशिया में, ठीक है। तो सिंगापुर हो गई, तीन कंट्री पढ़ा दी मैंने, इंडोनेशिया पढ़ा दी है, मलेशिया पढ़ा दी और सिंगापुर हो गई। इंडोनेशिया कैपिटल नुसंतरा पे आ गए, पुराना जावा जकार्ता वाला याद रखना। अब ये भी पूछ सकता है कि नुसंतरा कौन से वाले आइलैंड पे, बोर्नियो पे, पड़ोसी एक सेलेबिस आइलैंड भी याद रखना, ठीक है। कुआलालंपुर मतलब मलेशिया में आ गए, वेस्ट वाले में कैपिटल है, ईस्ट वाला इंडोनेशिया से लग रहा है। सिंगापुर जो है नजदीक है किसके, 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 वेस्ट मलेशिया के। यहाँ हम स्टेट ऑफ जोहर भी पढ़ेंगे, दूर है हालांकि वो, खैर ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ जाओ। ब्रुनेई नाम का देश है भैया, ब्रुनेई, ब्रुनेई, बंदर सेरी बेगावन, बंदर सेरी बेगावन स्टेट पीएससी के लिए तो कम से कम पढ़ ही लेना। ब्रुनेई, बंदर सेरी बेगावन देश है। अब आपको बताना है कि ब्रुनेई जो बॉर्डर शेयर कर रहा है वो वेस्ट मलेशिया से कर रहा है कि ईस्ट मलेशिया से कर रहा है। तो जितने भी बुद्धिजीवी हैं यहाँ ध्यान देंगे, इधर ईस्ट होता है उधर वेस्ट होता है। तो ये जो ब्रुनेई, अरे इकट्ठे मत हो जाना बोर्नियो में और ब्रुनेई, ध्यान देना बोर्नियो, तो बोर्नियो ये आइलैंड है इंडोनेशिया का, और ब्रुनेई कंट्री है, नई कंट्री, नई ब्रुनेई, ठीक है। तो बंदर सेरी बेगावन। पर क्या आपको मालूम है, आप तो पढ़े हुए हो मेरे साथ, आपको पता है सर को होता नहीं है बिल्कुल भी भरोसा, तो आप मुझे बताएंगे what is A, what is B and what is C, D E A B C. तेजी में एकदम गोली की तरह आंसर देना है आपको, बहुत तेजी में, ठीक है। ब्रुनेई नहीं, ब्रुनेई कंट्री कहाँ है? बंदर सेरी बेगावन, ब्रुनेई, बंदर सेरी बेगावन। फटाफट आंसर तुरंत चाहिए मुझे। ब्रुनेई, <clears throat> बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और सिंगापुर कहाँ मिलेगा? सिंगापुर कहाँ मिलेगा? सिंगापुर कहाँ मिलेगा? देखो तो ये ब्रुनेई हो गया, सिंगापुर सी हो गया। Now tell me where is Celebes island? Indonesia का सेलिबिस आइलैंड कौन सा है? इंडोनेशिया का सेलिबिस आइलैंड कहाँ है? इंडोनेशिया का सेलिबिस, आंसर सबसे चाहिए इंडोनेशिया का सेलिबिस आइलैंड। जो लेट आए हो भैया सब्सक्राइब कर लेना चैनल। जी हाँ, ये हो गया आंसर ए, सेलिबिस। अच्छा बाली आइलैंड घूमने जाऊंगा बोले मैं तो, बाली आइलैंड कहाँ है? रहने दो घूमना उमना तो घर ही रहो, अभी तो पढ़ाई करो। ये ये आंसर सी है, वेरी गुड। और where is Java island? Java का क्या करोगे? तो जावा के लिए सर बी में चला जाऊंगा। उसके बाद में सुमात्रा कहाँ जाओगे सर? सुमात्रा, सर जी सुमात्रा के लिए डी चला जाऊंगा। अच्छा मलेशिया में वेस्ट वाला मलेशिया कौन सा है? वेस्ट मलेशिया, सर जी ए है। अच्छा उसके बाद में ईस्ट मलेशिया कहाँ मिलेगा? सर जी ये बी दिखाई दे रहा है। अच्छा ब्रुनेई बंदर सेरी बेगावन नाम का जो कंट्री कैपिटल है वो कहाँ है? सर जी सी है। और बोर्नियो नुसंतरा, जो एक तरह से आप कह सकते हो बोर्नियो नुसंतरा कालीमंतन रीजन कहाँ मिलेगा? सर जी ई। तो जो बैठा है क्लास में उसको समझ में आ जाएगा, नहीं तो आनंद लेते रहना ऐसे जीवन के। खैर यहाँ तक कहानी क्लियर हो गई। अब इसके बाद में जो है इधर बढ़ते हैं अपन। नेक्स्ट कंट्री है फिलीपींस। बड़ा अपने आप में ये वही है, अपने क्या कहते हैं, रिंग ऑफ फायर का ही पार्ट है, ज्वालामुखी से बना हुआ। Philippines, capital is Manila, not vanilla, Manila याद रख सकते हो आप लोग। आप अपने एटलस पे फिजिकल मैप में देखेंगे तो यहाँ पर आपको ये आइलैंड दिखेगा, इसका बड़ा फेमस आइलैंड है लुजोन आइलैंड। कल को क्वेश्चन आ सकते हैं दो, लुजोन आइलैंड कहाँ है, कौन से ओशियन में है? तो पैसिफिक, इधर पूरा पैसिफिक ओशियन चल रहा है। और आ, किस कंट्री का है, तो फिलिपाइन को याद रख सकते हो आप लोग, ठीक है। तो ये चीज़ें याद रखना, भूलना नहीं। और बोलो कोई दुख दर्द किसी को? तो अपन ने जो है आ, आ, मान लो मतलब फॉर एग्जांपल यदि वो आपसे कहे तो कौन कौन से कंट्रीज हमने पढ़ी है, लिस्ट बना सकते हो, दोनों हाथों से बना दूंगा। इंडोनेशिया भी सर ने पढ़ाया आज, सर ने मलेशिया के दुख दर्द दूर करे कि यार दो है ईस्ट और वेस्ट। सर ने जो है ब्रुनेई, बंदर सेरी बेगावन, उसके बाद में सर ने सिंगापुर, उसके बाद में सर ने फिलीपींस, सारी चीज़ें पढ़ा दी सर ने। अब कुछ नहीं करना है आपको, आपको देना है आंसर।
ये हो गया ए, ठीक है, बी, सी और डी और ई, पांच कंट्रीज हैं, नाम बताना मुझे। इंडोनेशिया के लिए बेहतर ऑप्शन क्या होगा आपके लिए? इंडोनेशिया के लिए बेहतर ऑप्शन क्या होगा? इंडोनेशिया के लिए बेहतर ऑप्शन क्या होगा? हाँ जी आंसर, इंडोनेशिया के लिए बेहतर ऑप्शन क्या होगा? इंडोनेशिया के लिए बेहतर ऑप्शन क्या होगा? सर जी बी देखने को मिलेगा, वेरी गुड। उसके बाद में Philippines, Luzon, Luzon island, Philippines, Manila, Manila capital है। जल्दी जल्दी जल्दी, खाली मत बैठो यहाँ, आए हो तो पढ़ के जाना। और वाह, तीन सौ साढ़े तीन सौ बैठे हो और लाइक जो है दो सौ, ये भी सही है, कर दो यार, मतलब ठीक है, मतलब फिंगरप्रिंट थोड़ी चले जाने हैं आप लोगों के। चलो ये हो गया ए। इसके बाद में जो है मलेशिया के लिए क्या करोगे? मलेशिया, मलेशिया आंसर, मलेशिया का आंसर चाहिए। <clears throat> तो मलेशिया के लिए सर देख लेते हैं अपन, मलेशिया के लिए बोले सर सी लगा देंगे। और उसके बाद में ये ब्रुनेई बंदर सेरी बेगावन का क्या करोगे? ब्रुनेई बंदर सेरी बेगावन का क्या करोगे? तो ब्रुनेई बंदर सेरी बेगावन के लिए सर हमें जाना पड़ेगा ई की तरफ, बहुत बढ़िया। और आखिरी सवाल, सिंगापुर के लिए कहाँ जाओगे? सिंगापुर के लिए कहाँ जाओगे? मैं फिर कह रहा हूँ, मैंने आपको यहाँ पर Indonesia, Singapore, Malaysia, Brunei, Philippines, ये सब देश पढ़ा दिए अच्छे से। मेरी बात ध्यान से सुनना, अगले पंद्रह मिनट बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं, क्योंकि यहाँ से वो जो एक क्वेश्चन आता है ना कि कौन सी कंट्री किससे बॉर्डर शेयर कर रही है। जी हाँ, ये भीड़ आ रही है अब यहाँ पे, ये भीड़ को पढ़ना है अपने को। ये भीड़ मतलब समझ जाना ये वाली कहानी, कौन सी वाली? ये Laos, Vietnam, Cambodia, Thailand, Burma, Burma मतलब समझ गए आप, म्यांमार, जी हाँ, नेपेदा इसकी कैपिटल। तो ये वाली स्लाइड में कुछ पहचान की चीज़ें दिखाई दे रही हैं क्या आपको? हाँ जी सर, ये फिलीपींस अभी पढ़ाया आपने, मनीला दिख रहा है हमें, ठीक है, ब्रुनेई बंदर सेरी बेगावन दिखाई दे रहा है, मलेशिया दिख गया, वहीं सिंगापुर भी दिख गया, ये सब देश अब आपको दिखाई देने चाहिए, ठीक है। खैर, तो यहाँ तक समझ में आ गई होगी बात। और अच्छा, पढ़ कहाँ रहे हैं ये भी होश होना चाहिए हमें। वर्ल्ड मैप में एशिया चल रहा है, एशिया में ये वाली कहानी को हम लोग कवर कर रहे हैं। अब इस जगह को मैं लेकर आ रहा हूँ, यहाँ पर आपको पढ़ा रहा हूँ, यहाँ पर लेके आ रहा हूँ, ठीक है, इस भीड़ को। तो खैर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। <clears throat> चलो, तो अब जो है आपको क्या करना है, मैं आपको पहले कंट्रीज के नाम जरा बता देता हूँ ताकि दिक्कत ना हो, फिर अपन दो मिनट में याद भी कर लेंगे, ठीक है। <clears throat> मुझे पढ़ाना है यहाँ पे वियतनाम आप लोगों को, मुझे पढ़ाना है यहाँ पर कंबोडिया, मुझे पढ़ाना है आप लोगों को थाईलैंड, कैपिटल लेटर्स में जो लिखा है, मुझे यहाँ पढ़ाना है आपको लाओस, और मुझे पढ़ाना है यहाँ पर म्यांमार, और ये है ऊपर चाइना।
ठीक है, कैसे करेंगे इनको याद? अब होता क्या है, कई बार इसको एक साथ पढ़ते समय ना बड़ी तकलीफ हो जाती है। क्यों? कंट्री भी पढ़ लूंगा, कैपिटल भी पढ़ लूंगा, लैंडलॉक भी देख लूंगा, सब कर लूंगा, मेंस की आंसर राइटिंग भी कर लूं क्या, न्यूज़पेपर अभी साथ में रखा ही हुआ है। मत करो यार, ये एक एक चीज़ें धीरे धीरे पढ़ो, पहले कंट्री से फैमिलियर हो जाओ। तो आपको क्या करना है, कंट्रीज पे फोकस करें, कैपिटल बाद में याद कर लेंगे। पहला काम है लैंडलॉक कंट्री को पढ़ना। लैंडलॉक मतलब चारों तरफ जमीन से लगी हुई है, ओशियन में डायरेक्ट नहीं जा सकते आप। So the country is Laos. Country जो है आपकी है वो सर लाओस। ठीक है, सबसे पहला काम है आपका कंट्री को याद रखना, लाओस। बैठ गया लाओस दिमाग में। ठीक है, लाओस जैसे दिमाग में आपका बैठा तो इसमें पहले देखो कि ऊपर से कौन आ रहा है। तो ऊपर से बोले सर चाइना को ले आऊंगा, बोले ऊपर से चाइना को ला दूंगा, चाइना को ले आओ, चाइना को ले आए। इधर से किसको ले आऊंगा, ईस्टर्न साइड से, तो बोले सर मैं वियतनाम को ला के दिखा दूंगा, तो ये वियतनाम ले आए आप लोग, कोई दिक्कत नहीं, वियतनाम ले आए। और बोले सर साउथ में तो कम ले आए सर आपने, तो ये देखो ये कंबोडिया हो गया सर, कंबोडिया ले आए आप। ठीक है, इधर आप क्या लाऊंगा, तो बोले सर थाईलैंड ले आऊंगा, ले आओ भैया थाईलैंड को ले आओ उठा के, थाईलैंड ले आए आप। और इधर आपने क्या लाओगे, तो यहाँ पे आप ले आओ, इधर इस साइड से ये म्यांमार हो गया। बोलो पहले तो थोड़ी बहुत एक दो बार प्रैक्टिस करनी पड़ेगी कि ऊपर का हो जाएगा नॉर्थ का चाइना, चाइना के बाद में वियतनाम, वियतनाम के बाद में कंबोडिया, के बाद में थाईलैंड, के बाद में म्यांमार, और बीच वाले देश को मत भूल जाना, दैट इज लाओस। ठीक है, पर ये ऐसे होगा नहीं याद, क्योंकि मैं तो दीवारों से टिक के बैठा हूं, मेरा ध्यान तो चार जगह है, भूख अलग लग रही है और आप इतना मेहनत करवा रहे हो। अरे जरा कॉपी पेन ले लो, रफ कॉपी जरा चार बार बना लो कि बीच में लाओस, ऊपर से China, Vietnam, Cambodia, Thailand, Myanmar बना लो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। हाँ जी, चलो एक बार यहाँ आनंद ले लो जीवन के। तो बताएंगे आप मेरे को सबसे पहले बीच में ये रंग जो है, ये रंग जो मैं भर रहा हूँ कौन सा है? तो सर जी ये तो जो है क्या है बीच में लाओस। उसके बाद में जो है इधर से यदि आएगा तो ये कौन आएगा, ये नीचे तक जो आ रहा है दिस इज, बताओ बताओ जल्दी बताओ, वियतनाम, वेरी गुड। इसके बाद में इधर से यदि ये देखूंगा मैं तो ये मेरे जीवन में कौन है सर, तो ये बोले सर जी थाईलैंड है। ठीक है, इसके बाद में इधर से आप यदि आओगे तो ये कौन आ गया सर जी, म्यांमार आ गया सर, म्यांमार आ गया। उसके बाद में नीचे से आप ये वाला देखोगे तो ये हो गया कंबोडिया, और ऊपर से आप कहानी को जरा समझने बैठोगे तो ये हो गया आपके लिए सर चाइना। ठीक है, तो एक बार फिर से प्रैक्टिस करके देख लो कि सर ये हो गया वियतनाम, याद रखना मैं पोलिंग कराऊंगा। ये हो गया कंबोडिया, ये हो गया इधर थाईलैंड, ये हो गया म्यांमार, ये हो गया चाइना। और बीच का या कंट्री भी याद रखना किसके बारे में बात कर रहे हो, तो लाओस के बारे में बात हो रही है, लाओस के बारे में बात हो रही है। कर लोगे प्रैक्टिस एक दो बार तो कम से कम करना चाहिए सर, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखते हैं ज़रा ट्राई करके। तो ये बन गया ए, वियतनाम बन गया बी, चाइना बन गया सी, म्यांमार बन गया डी, थाईलैंड बन गया ई, कंबोडिया बन गया दोबारा ए। बताओ भैया लाओस, लाओस कहाँ है? लाओस बताओ, Laos, Laos, where is Laos? हम्म, मिल गया लाओस? मिल गया सर जी, लाओस भी मिल गया, कोई प्रॉब्लम नहीं यहाँ तक, कोई दिक्कत नहीं, समझ आ गई कहानी। लाओस के बाद में जो है <clears throat> हाँ जी कंबोडिया, सेम कहानी कंबोडिया, नीचे से कंबोडिया आ जाएगा। आ, इसके बाद म्यांमार बता दो, तो इधर इंडिया वाला ये म्यांमार हो गया। थाईलैंड बता दो जल्दी। रागिनी, कुणाल, अपेक्षा, शिवम, तन्वी, ज्योति और हर्ष और सचिन और उत्तम और कुणाल और प्रियंका और बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। इधर क्या करोगे तो सर जी ये हो गया थाईलैंड, चाइना ऊपर आ गया, वियतनाम बी आ गया, गुड। अब एक बार आप लोग आराम से देखो, आपको सब फैमिलियर लग रहा होगा, पहचान का लग रहा होगा यार कंबोडिया, चाहे वियतनाम ले लो, चाहे चाइना ले लो, चाहे म्यांमार ले लो, चाहे थाईलैंड। अब आप लोग वियतनाम की कैपिटल याद करना पड़ेगा, एक दो बार करके देख लो। Hanoi is the capital of Vietnam, याद हो जाएगी? हाँ याद हो जाएगी, हाँ नोई, हाँ नो, कंफ्यूजन में है कि वियतनाम होगी कि नहीं होगी। क्यों भाई हाँ नो, क्यों कंफ्यूजन में? क्योंकि वियतनाम जैसा वियनतियन कैपिटल है लाओस की भी, तो हाँ नो करते रहो आप। तो हनोई और Vientiane is the capital of Laos, Vientiane is the capital of Laos. Cambodia में कर देना, पैसे दे देना, फोन पे, Phnom Penh is the capital, P H N O M P E N H, Phnom Penh, phone पे, Phnom Penh is the capital of Cambodia है, रखना सबको ध्यान। थाईलैंड बैंकॉक मतलब याद रहता है ये। म्यांमार में याद रखना नई पेदा, नेपेदा, म्यांमार की राजधानी नेपेदा, रंगून वंगून मत कर लेना। हाँ तो नोम पे कंबोडिया याद आ जाएगा, कंबोडिया कम कम आ गए, फोन पे पे पैसे आ गए तो कंबोडिया हो गए, ठीक है। नए पैदा, नया नया पैदा, नया कैपिटल म्यांमार। उसके बाद में इधर चाइना तो बीजिंग कर लिया आपने, वियतनाम में हनोई हानो करते आ रहे थे, और लाओस में वियनतियन हो गया। एक बार फाइनल पूरा मैं बता दे रहा हूँ, ध्यान दे लो, खुद को भी समझ में आ जाएगा कि कितना बन रहा है। चाइना की स्टोरी, चाइना में अच्छे से याद रखना, कैपिटल पढ़ लेना आप खुद ही, ठीक है। उसके बाद में जो है ये वाली जो स्टोरी है, this is what Vietnam, वियतनाम हानो करते रहो, हनोई हो गया, ठीक है। कंबोडिया, कंबोडिया में नोम पे कर देना, ठीक है। उसके बाद में लाओस में वियनतियन, वियनतियन, ठीक है। थाईलैंड में बैंकॉक कर देना। म्यांमार, म्यांमार कर दो, म्यांमार, म्यांमार में क्या है, नहीं पैदा, तो सर ये हो गया। इधर ऑलरेडी फिलीपींस पड़ा हुआ है, ठीक है। ये मलेशिया अलग पड़ा है, सिंगापुर अलग पड़ा है, ब्रुनेई अलग है, इंडोनेशिया में बोर्नियो, सुलावेसी, सेलिबेसी जिसको आप कह रहे हो, सुमात्रा कह रहे हो, जावा कह रहे हो, बाली कह रहे हो, सारा का सारा इधर का सर कंप्लीट। बोलो आप कोई दिक्कत है क्या यहाँ तक किसी को? ये देखो ना, सुमात्रा दिख रहा है, नीचे जावा था, कालीमंतन, सुलावेसी, ब्रुनेई में बंदर सेरी बेगावन, Malaysia, Kuala Lumpur, Singapore, Singapore city, ये इधर की कहानी, ये ये सब इधर क्लियर। तो यहाँ में अब तो दिक्कत नहीं, मतलब कल को आपने जैसे न्यूज़पेपर उठाया और वहाँ लिखा हुआ है लाओस में ये हुआ, फिलीपींस में ये मिला, और परेशान नहीं होना पड़ रहा भैया, पता है कि वर्ल्ड मैप ओपन करूंगा तो आराम से मुझे जो है सर इस क्षेत्र को देखने को मिल जाए। अब कुछ बच्चे जो शुरू में कह रहे थे ना मुझे कि सर थोड़ा सा जूम कर दो, अब ज़्यादा जूम करने की ज़रूरत पड़ेगी भी नहीं, छोटे छोटे में कुछ ना कुछ तो दिख ही जाएगा पहचान का कि सर जी इधर आपने जो है इंडोनेशिया पढ़ाया, मलेशिया है, उधर फिलीपींस था, कंबोडिया है, वियतनाम है, थाईलैंड है, ये नोम पे भी पता है आपको कि क्या कहानी है। तो ये सारे जो दुख दर्द हैं वो अपने आप दूर हो गए हैं, ठीक है। तो यहाँ तक कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई दुख दर्द, ठीक है। Reconnecting with mother nature, sir Unacademy का सब्सक्रिप्शन खत्म हो गया वर्ल्ड मैपिंग देखने से पहले, तो क्या इसको देखने से, देखो भैया मुझे ऐसा लगता है कि आपके कमेंट को देख के कि आपने अनअकैडमी पर पढ़ा नहीं, सब्सक्रिप्शन नहीं है आपके पास। मेरे से पढ़ा हुआ छात्र इस तरह की तो बात करेगा नहीं, और क्लास में मेरे से पढ़ा हुआ छात्र कमेंट इतना करेगा ही नहीं, कॉपी पेस्ट कर ही नहीं सकता वो, क्योंकि मुझे भरोसा है सर ये पढ़ाई के साथ साथ और भी चीज़ें सीख जाता है। आ गई बात समझ में। आप भले यदि अंदाज़ा लगा रहे हो कि आप क्या प्लस लेवल का पढ़ा रहे हैं, तो आप बेफिक्र रहिएगा, सब मेरे लिए बराबर छात्र हैं, जो पढ़ाऊँगा बेहतर ही पढ़ाऊँगा, ठीक है। चलिए, तो अब इतना तो मतलब जो है समझना चाहिए आप, है कि नहीं? क्योंकि वैसे भी आप चाहे प्लस पे हो नॉर्मल मेरे से आप क्लास ले रहे हैं तो आप इस तरह के हैबिट पे तो नहीं आओगे कि जो है कर दूंगा कॉपी पेस्ट कर दूंगा। चलो आगे बढ़ते हैं। खैर तो अच्छा है, तो इस तरह का कभी शक होना तो मुझसे डायरेक्ट ही पूछ लिया करो कि आप प्लस में यही वाला पढ़ाते हैं कैसे। तो मैं कहूँगा कि भाई पृथ्वी को मैं नई पृथ्वी तो नहीं बना सकता ना, जो कंट्रीज हैं वो तो पढ़ाऊंगा ही मैं जो है, ठीक है।
चलो आगे बढ़ते हैं। खैर तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब भैया मैं आपको क्लियरली बिल्कुल आपको बिल्कुल बता देता हूँ कि हम लोग अभी तक कहाँ पहुँच गए हैं। तो ये साउथ ईस्ट एशिया का हिस्सा हमारा हो गया। जब भी आप मैप देखोगे तो इधर मनीला मतलब फिलीपींस वगैरह तक सब कंप्लीट हो गया है। अब हम लोग इधर आ रहे हैं जापान वाली कंट्री के पास, है ना, जापान हुआ, कोरिया हुआ, ये वाली स्टोरी पे आ रहा है, ठीक है। पृथ्वी के कौन से हिस्से में आएगा, यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं है, समझ में आ गई बात, यहाँ तक कोई समस्या तो नहीं है, ठीक है। तो नॉर्थ में आ गए एकदम अपन, इसके ऊपर भी चलना है अब अपने को। ऊपर चलेंगे तो भैया ये देखो यहाँ आ गया, मैं यहाँ आ गया, ये दिख रहा होगा एकदम बड़े बड़े अक्षरों में, दो कोरिया है, ऊपर वाला नॉर्थ नीचे वाला साउथ, ठीक है। नॉर्थ कोरिया में ऊपर नॉर्थ दिख रहा है अपने को, तो नॉर्थ कोरिया का कैपिटल क्या हो जाएगा, तो प्योंगयांग, यंग यंग लोग हैं यहाँ पे, याद रखना। साउथ में S for South Korea, S for Seoul, तो ऐसा आप याद कर सकते हो कि दक्षिणी कोरिया का सियोल राजधानी, तो ये तो ठीक है। इसका पड़ोस का जो देश है ये भैया बहुत काम का है, दैट इज जापान. जापान काम का है भैया, जापान, हाँ जी, जापान में आएंगे तो जापान की हेडिंग बना लो आप, तो मेन चीज है। बाकी अभी लिखते समय आप लिख लो जल्दी से कि North Korea capital Pyongyang, Pyongyang और साउथ कोरिया कैपिटल सियोल, ठीक है। इधर कौन है, मंगोलिया, उलान बटार, नाम थोड़ा सा इसका वो हो गया, ये गलती स्पेलिंग गलत है ऐसा मत समझ लेना, ठीक है, नहीं तो क्या सर ने बटोर की जगह गलत ले, ये नाम भी है उसका, नहीं तो तर्क लगाने बैठ गया बैठे बैठे, ठीक है। तो सियोल लिख लेना। और मैं क्यों कह रहा हूँ इसको अच्छे से बढ़ा कि जब भी यदि मैच द कॉलम में यदि स्टेट पीएससी वगैरह के क्वेश्चन में कैपिटल आ गई ना, तो सियोल यदि आएगा तो नॉर्थ कोरिया जरूर लिखा रहेगा, बट गलत है वो, S for south, S for Seoul और S for South Korea, S और एस को याद रखना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जापान की तरफ चलते हैं। जापान के बारे में कुछ पढ़ना शुरू करते हैं भैया। जापान में पहला काम, जापान में आपको लिखना जो है वो लिखना है, एक तो ये होकाइडो। एक्चुअल में जापान के चार मेजर आइलैंड्स हैं, चार मेजर द्वीप समूह से जापान बना है, जिसमें पहला वो जो दिख रहा है आपको कि जो है sir H O double K A I D O Hokkaido. अच्छा मैं इसको नॉर्थ से साउथ में लिख रहा हूँ तो ये क्वेश्चन भी आ जाए तो अपने को कम से कम बन जाएगा। होकाइडो आइलैंड हो गया, होकाइडो, ठीक है। Second one is Honshu, Honshu island, ठीक है, होन्शू कर लो। तीसरे नंबर पे आप आओगे तो आपको मिलेगा शिकोकू, तीसरे नंबर पे जो है आपको मिलेगा शिकोकू, और चौथे नंबर पे मिलेगा क्यूशू।
सम अदर आइलैंड्स में आपको रखना हो अदर में तो रियूक्यू आइलैंड याद रख सकते हो, रियूक्यू आइलैंड, रियूक्यू, ठीक है, अदर आइलैंड्स के नाम पे। अदर आइलैंड्स के नाम पे इजू, इजू आर्कीपेलागो, इजू रियूक्यू, मतलब क्वेश्चन आ सकते हैं कि रियूक्यू इजू कहाँ है, जापान के, कहाँ है, पैसिफिक ओशियन में, प्रशांत महासागर, ठीक है, ये आप लोग लिख सकते हो। तो नॉर्थ से साउथ का सीक्वेंस लिखना पड़ेगा आपको कि यदि मैं यहां से चलता हूं तो मुझे सबसे पहले होकाइडो होन्शु शिकोकु क्यूशु, और कम से कम मैं तो कहूँ पांच बार बोल लो, Hokkaido Honshu Shikoku Kyushu, Hokkaido Honshu Shikoku Kyushu, Hokkaido Honshu Shikoku Kyushu, Hokkaido Honshu Shikoku Kyushu और होकाइडो होन्शु शिकोकु क्यूशु। ये सीक्वेंस बैठ गया ना तो गलती नहीं होगी आपसे। अब मैं ऐसा कर रहा था, ऐसे ऐसे कर रहा था, तो आप भी बैठे हैं, अरे ऐसा नहीं कि जरा एक्टिव हो जाऊं, सर बोल रहे हैं होन्शु होकाइडो तो मैं भी बोलने लगूं कि हाँ होन्शु होकाइडो शिकोकु, बैठे हैं मजे ले रहे हैं, मजा आता है सर आपकी क्लास में, आनंद आ रहा है भाई साहब। अरे जरा एक्टिव रहो, एक्टिव रहो जरा, पूरी ऊर्जा रजाई लेके चली गई है, यह हाल हो रखे हैं सर। तो होकाइडो होन्शु शिकोकु क्यूशु, ये क्यूशु, ठीक है, रखना इसको याद, इंपॉर्टेंट है। अब अब अगला, ये तो नॉर्थ से साउथ, एरिया वाइज क्वेश्चन आ सकता है कि क्षेत्रफल के आधार पे कौन बड़ा छोटा, तो होन्शु सबसे बड़ा, होन्शु सबसे बड़ा, दूसरा ये लार्जेस्ट, ये होन्शु दिख रहा है यहां से यहां तक मिलेगा, ये होन्शु। उसके बाद में सेकंड वन होकाइडो, होकाइडो, तीसरा एरिया वाइज आपका चला जाएगा क्यूशु, और चौथा नंबर आपको याद रखना है शिकोकू, शिकोकू। ये एरिया वाइज हो गया, होन्शु होकाइडो क्यूशु शिकोकू, ठीक है। अब मान लो कि बोले सर इतना तो करने में तो फिर और कितना याद करेंगे हम, ऐसे तो परेशान हो जाएंगे। कुछ मत करो, सब भूल जाओ, होन्शु को याद रख लेना आप बस। क्यों ऐसा क्यों कह रहे हैं आप, होन्शु को क्यों याद करने का कह रहे हैं कि होन्शु को याद कर लेना, मतलब ऐसा क्यों कह रहे हैं जरा? भैया मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जितने महत्वपूर्ण शहर हैं जापान के, जितने महत्वपूर्ण शहर हैं जापान के, उनका सीधा संबंध जो है वो किससे मिलेगा आपको, होन्शु से मिलेगा। उनका सीधा संबंध होन्शु से मिलेगा। कैसे? आपको जो काम काम के प्लेसेस मार्क करने हैं वो करने हैं सेंडाई। आप डिजास्टर मैनेजमेंट कभी पढ़िएगा तो सेंडाई शब्द मिलेगा आपको, सेंडाई फ्रेमवर्क, ठीक है, सेंडाई प्लेस याद रखना पड़ेगा। फुकुशिमा, यहाँ वहाँ पढ़ते रहते हो वर्ल्ड वॉर में फुकुशिमा, तो फुकुशिमा भी जो है वो कहाँ मिलेगा? अरे जापान का कैपिटल ही क्वेश्चन आ गया कि बताओ जापान का कैपिटल क्या है, तो आपको लगता है कि जापान का कैपिटल टोक्यो एग्जाम में नहीं आएगा, लेकिन क्वेश्चन ऐसा आ सकता है कि जापान का जो कैपिटल है टोक्यो वो किस आइलैंड पे है?
किस आइलैंड में बैठे हैं, मजा आ रहा है, पता ही नहीं है, चार ऑप्शन एक जैसे दिखाई दे रहे हैं। फिर याद करना कि सर ने एक आइलैंड याद करने को कहा था कि यार होन्शू तो याद ही कर लेना, तो होन्शू याद कर लेना, तो फिर वो होन्शू जो है याद रख लेना, होन्शू मिलेगा। तो सेंडाई याद करना पड़ेगा, फुकुशिमा डाइची, फुकुशिमा डाइची जो न्यूक्लियर पावर प्लांट का जो डिजास्टर हुआ था एक तरह से, वो पढ़ सकते हो आप। टोक्यो पढ़ना पड़ेगा, कैपिटल। योकोहामा और ओसाका, योकोहामा और ओसाका ये ये इंडस्ट्रियल एरिया यहाँ का, इसको पढ़ो। नगोया प्रोटोकॉल पढ़ना होगा इन्वायरमेंट में आप लोग, तो नगोया वर्ड आएगा। क्योटो पढ़ते रहते हो, बोले ये आता रहता, बोले सर क्योटो, बोले हाँ क्लाइमेट चेंज पे काम कर जाऊंगा बोले, तो ये क्योटो की कहानी कर ले। हिरोशिमा, हिरोशिमा जी हाँ, हीरो हिरोशिमा को पढ़ पढ़ोगे आप लोग, बॉम्ब भोड़ो एटम बॉम्ब, जी हाँ। उसके बाद में इंटरेस्टिंग बात क्या है कि लर्नर्स हिरोशिमा में बह के बोले नागासाकी में निकल जाऊंगा, नागासाकी में होन्शू मत लगाया ना, नागासाकी में क्यूशू है, ध्यान रखना, नागासाकी में क्यूशू है, इनफाइनाइट बना देता हूं मैं, नागासाकी में क्यूशू लिखना है, नागासाकी में क्यूशू लिखना है, नागासाकी में क्यूशू लिखना है। मैं फिर कह रहा हूं कुछ नहीं करना है आपको, सारे प्लेस इंपॉर्टेंट बस लिख लेने कि ये जापान के हैं और वो सबका संबंध होन्शू से है। सुन लिया सबने मैं क्या कह रहा हूं? मैं आप लोगों से भैया ये कह रहा हूं, ध्यान से सुनना, इरेज ऑल इंक, कि आपको पता हो एक तो ये होन्शू नाम का आइलैंड, इसमें क्या क्या याद करना है, Sendai, Fukushima Daiichi, Fukushima, Tokyo, Yokohama, Osaka, Kyoto, Nagoya, Hiroshima. ये आपको अपनी प्रिपरेशन के दौरान ये प्लेस कॉमनली मिलेंगे, बार बार आकर मैप में पढ़ने की जरूरत नहीं है, दिमाग में बिठा लो कि ये जापान के हैं, ये होन्शू आइलैंड के हैं, ठीक है। और बचा नागासाकी जो है वो याद रखना वो क्यूशू में जाएगा, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत? मतलब यदि आप लोग थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन करेंगे मेरी बात का, तो भैया मैंने आपको जो है ना, ध्यान से सुनना मेरी बात, मैंने आपको यहां से लाकर इधर तक ले आया हूं जापान के हिस्से, ठीक है, कोई दिक्कत यहां तक? अब कल की शाम को साढ़े आठ बजे वाली जो क्लास होगी उसमें छलांग लगाएंगे रशिया से और ये स्थान वगैरह यहाँ तक पहुंचे। उसके बाद एक क्लास होगी जिसमें आधा ये कवर करेंगे और फिर एक चार क्लास लगेंगी मुझे पॉलिटिकल को एंड करने में। अभी साढ़े आठ बजे रेगुलर रहेगी शाम को क्लास। ये यहाँ कमेंट के ऊपर ये देखो पिन किया हुआ है, Telegram Channel भी ज्वाइन कर लेना। वर्ल्ड मैप के पुराने जो मैप हैं उनकी भी सीरीज आप उसको डाउनलोड मतलब वहीं से देख सकते हो। और घर बैठे आप तैयारी कर सकते हैं इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स के साथ। जी हाँ, सब्सक्रिप्शन लोगे तो आपको कोड सबको पता है, जितने भी लर्नर मेरे से पढ़ रहे हैं भैया, जब भी आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं you can use this code SGYT10। छः जनवरी तक अब तक का सबसे ज़्यादा डिस्काउंट ले सकते हैं आप, ना दस परसेंट ना बीस परसेंट, सीधा तेईस परसेंट दो हज़ार तेईस में। घर बैठे इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स के साथ पढ़ें, कंप्लीट तैयारी करें, पूरा जितना भी कोर्सेज हैं, जितने भी क्लासेज हैं, सब कंप्लीट, सब पूरा सब्जेक्ट्स कवर हो जाएंगे आपके। अनलिमिटेड बैचेस ज्वाइन करो, अनलिमिटेड जितना हो उतना कंटेंट देखो, लाइव मेंटरशिप ले सकते हैं, लाइव टेस्ट, क्विजेज, नोट्स, सारी चीज़ें इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स के द्वारा, सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स के द्वारा। मैं कह रहा हूँ सारे जो हैं दुख दर्द खत्म हो जाएंगे सर आपके पूरी तैयारी को, यदि आप समय के अनुसार पढ़ना चाह रहे हैं। न समय खराब करना है, टाइम से जितना जो तैयारी करना चाह रहे हैं वो कर लेना। आरंभ बैच प्रारंभ हो रहा है, जी हाँ, जनवरी में ही, और ये छः तारीख को जो है इसकी आखिरी दिनांक है इस ऑफर की। तो जब भी आप सब्सक्रिप्शन लें इस कोड का इस्तेमाल करें SGYT10, और इसको सिर्फ देखें ना, इसको यूज़ भी करें। जी हाँ, थैंक यू सो मच। मिलते हैं भैया अगली क्लास में, और शेयर कर देना।